तो हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टो माई चैनल और मैं हूँ चैनल का होस्त तो आज की इस वीडियो में मैं आपको अन्बोक्स करके दिखाने वाले एक बहुत ही बवाल सेट जो की सैमसंग ने लॉंच कर दी अपना A-Series का सेट तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखा इस मोबाइल से रिलेटेड तो इस वीडियो को आगर तक जरूर देखेगा और हाँ अगर आप नहीं मेरे चैनल पे तो जाके मेरे चैनल को नीचे सब्सक्राइब कर लिजे और हाँ घंटा जरूर से दबाजिएगा जिसे मेरी कोई भी लेटिश वीडियो आएगी तो उसम पूरा एक कंप्रीट लुक दिया हुआ है मोबाइल का और यहां लिखा हुआ है बोल्ड लेटर में A50 और साइड में देखे तो साइड में दिखा हुआ है सैंसंग गलेक्सी A50 और पीछे की तरफ देखे तो पीछे आपको कुछ फीचर्स लिखे हुए दिख जाते हैं जो पीचेन सिम काड ओनली तो यह डूस भी लिखा हुआ है तो आइए इसको फटावट से खोल लेते हैं इस बॉक्स को और देख लेते हैं क्या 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 दिये हुए इस बॉक्स में तो सबसे पहले देख ले तो इधर आपको मिल जाएगा एक बहुत ही सर्प्राइस और साथ ही साथ आपको सैमसंग में अब मिल जाता है एक सॉफ्ट कवर मिल जाएगा आपके मोबाइल को प्रोटेक करने के लिए बहुत ही बढ़िया कवर दिया हुआ इस मोबाइल के लिए तो यह आपको मिल जाएगा साथ ही साथ और इधर आपको मिल जाता है मेन जाता है यह पता चलता है यह पता चलता कि फौन में आपको 3.5mm jack मिल जाता और देख लें इसमें आपको मिल जाता है बहुत tacos और यहां केबल mad black color में और इसमें देख लें आपको कौन सा charger मिल जाता है ना कि यह micro USB हो, यह type C, तो यह आप देख सकते हैं, यह आपको लिए surprise है, यह इसमें आपको मिल जाता है type C cable, तो यह एक बहुत ही बढ़िया बात है, कि इसमें आपको type C cable मिल जाता है, और देख लें box तो आईए इसको फटाफट से रिमूव कर लेते हैं इसके रैप को तो इसको मैंने रिमूव कर लिया और आप देख सकते हैं ये ये ग्लोव आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया लूग आपको मिल जाएगा और पीछे की तरफ में आपको मिल जाता है सेंटर में सैंसंग का लोगो और इधर आप देख लेए तो इधर आपको मिल जाएगा थ्री कैमरे का सेट अब जो की आपको मेन कैमरा 25 मेगा पिक्सल का जो की F 1.7 अपर्चर के साथ में है और आपको मिल जाता है एक 8 मेगा पिक्सल का कैमरा जो की आपका F 2.2 अपर्चर के साथ में है और साथ ही साथ आपको मिल जाएगा 5 मेगा पिक्सल का जो की अपर्चर F 2.2 के साथ में है और साथ ही साथ LED flash, तो पिछे का look आप देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लुक दिया हुआ है, और सामने का look भी बढ़िया दिया हुआ है, आईए इसको फटा-फट से boot कर लेते हैं, तब तक इसके और भी features के बारे में जान लेते हैं, तो इसको मैंने boot कर रहा है, और साथ इसके display की बात क solution आपको इसमें मिल जाएगी, और इसके ratio की बात करने तो 19.5-9 का इसमें aspect ratio मिल जाता है आपको, तो यह बहुत ही बढ़िया है, और इसको यह phone हो चुका है, boot, तो यह आप देख सकते हैं, इसका look बहुत ही बढ़िया दिया हुआ है, हाला कि जो आप देख सकते हैं, इसमें आपको main page जो wallpaper दिया हुआ है, यह वही same, इसमें default wallpaper आता है, तो यह आप देख सकते हैं, उपर में आपको मिल जाते है, you cut notch आपको मिल जाते हैं, उसके just above में आपको earpiece मिल जाता है, जो की बात उतकने के लिए, और आप उपर की तरफ देख लिए, तो secondary microphone उपर मिल जाता है, और इस तरफ देख लें, तो इधर आपको मिल जाएगा, volume up and down का button मिल जाएगा, इधर आपको मिल जाता है on off and off का button, और इधर की तरफ देख लें, तो इधर आपको मिल जाता है sim tray, तो आईए इसको फटाफट से निकाल के देख लेते हैं, इसमें क्या method दिया हुआ है, sim का hybrid है या नहीं है क्या है, तो आईए इसको चेक कर लेते हैं, तो यह बहुत ही बढ़िया बात है, इसमें आपको hybrid slot नहीं मिलता है, इसमें आपको separate separate slot मिलता है, sim 1 के लिए, sim 2 के लिए और साथ ही साथ आप इसमें memory card भी लगा सकते हैं, इसका मतलब आप इसको expand भी अच्छे स कर सकते हैं, और साथ ही साथ दो sim भी यूज़ कर सकते हैं, तो यह बहुत ही बढ़िया चीज दिया हुआ है, और साथ ही साथ नीचे देख लें, तो नीचे की तरफ में आपको मिल जाता है 3.5 mm jack, और एक बहुत ही बढ़िया चीज दिया है, जो कि आपको type C charging point मिल जाता है, और साथ ही साथ microphone मिल जाएगा और speaker का green मिल जाएगे, तो यह set आईए देख लेते हैं, अंदर से इसके क्या क्या features हैं, और साथ ही साथ बात कर लें इसके offer और discount की, तो यह mobile आप ले सकते हैं, पहुन mobile center से, जो कि सनौली border पे है, तो वहाँ पे अगर आप coupon code बताते हैं, जो क link भी मिल जाएगा, सारे detail अगरा सब कुछ आपको description में मिल जाएगी, तो वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं, इसके software की बात करें तो उपर से देख लें, आप drop करते हैं, तो यह look आता है, आपको बहुत ही बढ़िया look दिया हुआ इसमें, और साथ ही साथ इसका features को open कर ल अंड्रॉइड Pi इसमें आपको मिल जाता है, और प्रोसेसर की बात करें तो इसमें Exynos का 9610 का आपको Octa-Core का प्रोसेसर आपको मिल जाता है, और साथ ही साथ इसके selfie camera की बात कर लें, तो इसके selfie camera आपको 25 megapixel का selfie camera मिलता है, जो कि aperture F2.0 के साथ में आपको मिल जाएगा, और स लेते इसमें कैसे वॉर करती है ये आप देख सकते हैं अब इसमें सेट अप करने का दिकार है कि इस तरीके से आप इसको सेट अप कर सकते है तो यह इसको चेक कर लें तै कि इस तरीके से work करता है, क्या fast है कि slow है, तो ये आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे touch करता हूँ, और ये देखे, open हो चुका है, तो ये आपको कुछ भी नहीं करना है, ना कोई button प्रेस करना है, कुछ भी नहीं प्रेस करना है, सीधे आपको यहाँ पे प्रेस करना है, और ये आ का सा slow है इसे हो सकता है ये आगे अगर software का कुछ updates आए तो ये आपका चीज सही हो सकता है ये और भी fast हो सकता है वाला कि अभी तो at present ये slow दिया हुआ है और साथी साथ इसके camera को देख लेते camera इसका बहुत ही बढ़िया दिया हुआ है अगर आपको इसके camera को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम हुए या को कोई भी डाउट हो तो आप नीचे मेरे को comment section में पूस सकते हैं मैं आपका reply जरूर सेजूँगा सो धन्यवाद